Hi everyone, welcome to today's video. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं castration of a male horse under field conditions. तो ये जो हार्स है ये हमारे पास प्रेजेंट हुआ था कुछ दिनों पहले हमारे ऑफिस में। तो इसके ओनर जो है उसने हमें बताया था कि उसने इसको ऑलरेडी फील्ड कंडीशंस में किसी बंदे द्वारा कास्ट्रेट करवाया था। वो चूँकि जो क्रूड मेथड यूज़ करते हैं तो हो सकता है अगर पॉसिबल होता उस पर भी हम कभी वीडियो बना सकते हैं आपके लिए, दिखा सकते हैं आपको कि कैसे इनको कास्ट्रेट किया जाता है अंडर फील्ड कंडीशंस। तो ओनर की शिकायत, इसकी शिकायत ये थी कि ये जो कास्ट्रेट हार्स हो गया था, उन्होंने हार्स को कास्ट्रेट किया हुआ था, लेकिन एक टेस्टिकल जो है वो बाहर निकालने में वो कामयाब नहीं हुए थे। ऐसे हार्सेस को क्या कहा जाता है? ऐसे हार्सेस को साइंटिफिकली कहा जाता है क्रिप्टॉर्चिड्स या रिग्स। इनमें क्या होता है, जो टेस्टिकल्स का डिसेंड है वो प्रॉपरली स्क्रोटम में नहीं होता है। अब चूँकि टेस्टिकल्स बनने के दौरान during the process of development वो एब्डामन में होते हैं, इंट्रा एब्डामिनल। तो विथ टाइम आफ्टर कुछ टाइम के बाद, कुछ आवर्स के बाद, कुछ कुछ में कुछ वीक्स के बाद और कुछ में कुछ कुछ मेल्स में कुछ महीनों के बाद उनका प्रॉपर डिसेंट होता है स्क्रोटम में। तो ये देख सकते हैं आप, ऑलरेडी एक टेस्टिकल उन्होंने निकाला हुआ है और हम यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं दूसरे टेस्टिकल को लोकेट करने की। तो इस हार्स में हमने क्या किया था, हमने सबसे पहले इस हार्स में ज़ाइलाज़ीन और कीटामिन का एक कॉकटेल यूज़ किया था। हमने तीन एम एल ज़ाइलाज़ीन के यूज़ किए थे और तीन एम एल कीटामिन के यूज़ किए थे, जो हमने इंट्रामस्क्यूलरली इस हार्स को दिए थे एक ही साथ मिला के, यानी कॉकटेल की शक्ल में। तो कुछ मिनट्स के बाद, दो या तीन मिनट्स के बाद हमने इस हार्स को कास्ट्रेट किया हुआ है। ये आप देख सकते हैं कि हार्स बिल्कुल अभी एनेस्थीसिया की कंडीशन में है, क्योंकि दो ही बंदे जो हैं, जो इसके असिस्टेंट्स थे, जो इसके ओनर्स साथ थे, वो देखिए वो उसको पकड़ रहे हैं और हम बाकी जितने भी लोग हैं वो सारे फ्री हैं। तो यहाँ पे कोशिश की जा रही है कि इस टेस्टिकल को लोकेट किया जाए जो अभी रिट्रैक्टेड है, यानी एब्डोमेन के अंदर ही है, थोड़ा सा पूरा डिसेंड नहीं हुआ है, ताकि हम उसे बाहर निकालने में कामयाब हो सके। ये देखिए अभी हम कोशिश कर रहे हैं कि इस टेस्टिकल को लोकेट किया जाए। बड़ी मुश्किल के बाद हमें मिला था ये टेस्टिकल, कुछ दो तीन मिनट्स की स्ट्रगल के बाद हमने इसको लोकेट किया था। अब चूँकि क्या होता है कि यह टेस्टिकल्स रिट्रैक्टेड होते हैं तो इनको लोकेट करना थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। ये देखिए हम लोकेट करने के बाद हमारे असिस्टेंट ने इस टेस्टिकल को प्रॉपरली ग्रिप किया हुआ है और हमने सर्जिकल साइट को प्रिपेयर किया हुआ है। हमने स्क्रब करके इस साइट को अब हम लोकल एनेस्थीसिया यानी लिग्नोकेन देने वाले हैं। तो इस हार्स में हमने किए थे दस एम एल ऑफ लिग्नोकेन हमने यूज़ किए हुए थे, ताकि लोकली जो है, जो ये पोर्शन है वो बेहोश हो जाए, इस हार्स को पेन फील ना हो जाए। <coughs> तो ये देख सकते हैं आप, एनेस्थीसिया लगाने के बाद अब हम क्या करने वाले हैं, सर्जिकल ब्लेड से डायरेक्टली जहाँ पे हमने एनेस्थीसिया दिया है टेस्टिकल के ऊपर हम एक थोड़ा सा कट देने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं आगे हम ये इंसिजन दे रहे हैं बिल्कुल टेस्टिकल के ऊपर। हमें इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल जहाँ पर टेस्टिकल है उसी के ऊपर हमने इंसिजन देना है। ये देख सकते हैं आप, हमारे असिस्टेंट अभी भी इस टेस्टिकल को पकड़े हुए थे क्योंकि ये टेस्टिकल क्या है कि रिट्रैक्टेड था तो ये थोड़ी सी दिक्कत आ रही थी इसको होल्ड करने में भी। ये देख सकते हैं अब आप, अब हम क्या करने वाले हैं, टेस्टिकल के ऊपर हम एक कट देने वाले हैं, यानी इंसाइज करने वाले हैं इस टेस्टिकल को, और प्रेशर से थोड़ा सा बाहर निकाल के इस टेस्टिकल को हम बाद में बाहर निकालेंगे, वो जो आपको प्रोटोकॉल दिखाया जाएगा आगे। ये देख सकते हैं आप, टेस्टिकल के ऊपर अभी इंसिजन दिया जा रहा है। ये देख सकते हैं बिल्कुल ब्लीडिंग नहीं हो रही है, मिनिमम ब्लीडिंग हो रही है। हमें इस बात का ख्याल रखना है कि हम ब्लीडर्स को न काटें, यानी अगर वहाँ पे कोई वेन होगी या आर्टरी होगी जो हमें दिख रही है, विजिबल है, तो उन चीज़ों को हमने अवॉइड करना है। ये देख सकते हैं आप, टेस्टिकल बाहर आ चुका है, एक्सटीरियराइज हो गया है। अब हमने क्या करना है, स्पर्मेटिक कार्ड और एपिडिडेमिस को हम लाइगेट करने वाले हैं और उसके बाद हम टेस्टिकल को निकाल सकते हैं। एपिडिडेमिस और स्पर्मेटिक कार्ड को लोकेट किया जा रहा है, ये देख सकते हैं। ऐसे हादसे में अगर हम एपिडिडेमिस का एक थोड़ा सा पोर्शन रहने देते हैं, यानी उसको टेस्टिकल के साथ एपिडिडेमिस को बाहर नहीं निकालते हैं, उस एपिडिडेमिस से कंटिन्यूअसली टेस्टोस्टेरोन बनता रहेगा थोड़ी थोड़ी कंसंट्रेशन में। तो ऐसे हार्सेस को हम कटिंग प्राउड कहते हैं। उनमें टेस्टोस्टेरोन की कंसंट्रेशन थोड़ी थोड़ी रहती है, यानी थोड़ा सा एग्रेशन उनमें रहता है, लेकिन मेलनेस बिल्कुल चली जाएगी क्योंकि हमने टेस्टिकल्स को निकाला हुआ है, तो they will not be able to produce any spermatozoa. ये देख सकते हैं हम क्लीन, इस वुंड को हम क्लीन कर रहे हैं। अब हम टेस्टिकल को ट्रांसफिक्सेशन स्यूचर्स लगा के स्पर्मेटिक कार्ड पे और एपिडिडेमिस पे लाइगेट करके बाद में हम टेस्टोस्टेरोन इसको इस टेस्टिकल को बाहर निकालने वाले। ये देख सकते हैं आप, हमारे असिस्टेंट्स ने टेस्टिकल को होल्ड किया हुआ है। अब हम इस पर सिलिक का, सिलिक या नायलॉन यूज़ करके, प्रेफरेबली नायलॉन अगर होगा तो नायलॉन कैटगट लगाने की हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें ये कंटिन्यूसली इस पर ये सूचर चाहिए चाहिए खुलना नहीं चाहिए क्योंकि इसमें अंदर आर्टरी होती है और वेन होती है जिनकी वजह से ब्लीडिंग कभी भी हो सकती है। ये देख सकते हैं हम क्रश करने वाले हैं स्पर्मेटिक कार्ड को आर्टरी फोर्सेप से बाड़ी की तरफ, और एक आर्टरी फोर्सेप हम लगाएंगे टेस्टिकल के क्लोज, और उन दोनों के बीच में हम बाद में इसको कट करके टेस्टिकल को निकालेंगे। ये देख सकते हैं आप, दोनों आर्टरी फोर्सेप्स अपनी जगह पर लग चुके हैं। अब हम इसके बाद नायलन की मदद से ट्रांसफिक्सेशन सूचर लगाएंगे। उस ट्रांसफिक्सेशन सूचर से क्या होगा, जो टेस्टिकुलर आर्टरी है या टेस्टिकुलर वेन है वो लाइगेट हो जाएगी और वहाँ से ब्लीडिंग नहीं आएगी। इस हार्स में हमें ख्याल रखना है कि वहाँ से कोई भी ब्लीडिंग की शिकायत ना आए, तो that can lead to loss of blood और उससे हाइपोवोल्यूमिया हो सकता है और हार्स की जान को खतरा हो सकता है। This is an important step to minimise bleeding. ये आप देख सकते हैं ट्रांसफिक्सेशन सूचर्स लग रहे हैं अभी स्पर्मेटिक कॉर्ड पे, और ट्रांसफिक्सेशन सूचर्स लगने के बाद हम डायरेक्टली टेस्टिकल्स को काट लेंगे और हमारा ऑपरेशन हो गया। ये आप देख सकते हैं transfixation sutures they are being given on the spermatic cord. तो हार्स की कंडीशन आप देख सकते हैं, उसके वाइटल्स बिल्कुल नॉर्मल थे। They are being continuously monitored, heart rate, respiratory rate. ये देख सकते हैं आप, हार्स बिल्कुल अभी एनेस्थीसिया में है, with least struggle, least movement, horse को कोई पेन फील नहीं हो रहा है। ट्रांसफिक्सेशन सूचर्स हमारे कंप्लीट होने वाले हैं। अब हम उसके बाद टेस्टिकल को डायरेक्टली काट के निकाल फेंक सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, इस ओनर की इन्होंने ये क्या किया था, उन्होंने सबसे पहले इस हार्स में कास्ट्रेट किया था। ये खुद ही करते हैं, कुछ क्रूड सा मेथड यूज़ करते हैं। ये तो साइकिल को, एक सिकल को जला के उस पर हम, उस पर ये लोग यूज़ करते हैं टेस्टिकल्स पे, और उसकी वजह से उसको निकाल देते हैं बाहर। But that's very cruel, that's very cruel method of castrating the horse. तो हम अब, अब आप देख सकते हैं मिनिमम ब्लीडिंग हो रही है यहाँ पे हार्स में। हमारे जो हम साइंटिफिकल जो तरीका है, जो मेडिकल वाला तरीका है, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल लीस्ट ब्लीडिंग है, लीस्ट पेन हो रहा है हार्स को, कोई स्ट्रगल हार्स नहीं कर रहा है क्योंकि प्रॉपरली एनेस्थेटाइज्ड है और हमने इसकी पेन का ख्याल रखा हुआ है। ये देख सकते हैं हम ट्रांसफिक्सेशन सूचर्स कंप्लीट करने के बाद हम टेस्टिकल को बाहर निकालने वाले हैं। ये देख सकते हैं आप, ट्रांसफिक्सेशन सूचर्स कंप्लीट हो गए हैं। अब हम इसके बाद टेस्टिकल को इन दोनों आर्टरी फोर्सेप्स के बीच में काट के निकाल सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, हमने टेस्टिकल को निकाला हुआ है, हार्स की कंडीशन बिल्कुल नॉर्मल है। अब हम इस वूंड पे लोकल एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग करेंगे, हार्स को antibiotics, analgesics, anti inflammatory drugs और एंटी एलर्जिक्स और टेटनस का एक शॉट देंगे। ये देख सकते हैं आप, इस हार्स में बिल्कुल भी ब्लीडिंग नहीं हो रही है, मतलब हमारा ऑपरेशन अभी तक सक्सेसफुल है। ब्लीडिंग का ख्याल रखना है ताकि हार्स ब्लीड आउट ना हो जाए और हाइपोवोलेमिया की वजह से ख़तरे में ना आ जाए। ये देख सकते हैं आप, एंटीसेप्टिक ड्रेसिंग की जा रही है वूंड की, कोई ब्लीडिंग नहीं आ रही है। और उसके बाद हमारा प्रोटोकॉल जो है वो कंप्लीट होता है। ये देख सकते हैं आप, ऑपरेशन कंप्लीट होने के बाद कुछ ही मिनट्स में हार्स एनेस्थीसिया से बाहर आ गया था। और ये देख सकते हैं आप इस क्लिप में हार्स अपनी टांगों पे खड़ा हो रहा है, एनेस्थीसिया से बाहर है, घास खाने में मशगूल है। तो please subscribe to my channel, like and share the video, and I will see you in next video. Thanks for watching. Bye bye.